अस्सलाम वालेकुम, my name is Mahnoor Shafique और आज जो हमने टॉपिक पढ़ना है वो है Vitamin C। Vitamin C के बेनिफिट, सप्लीमेंट फॉर्मेशन और फूड सोर्सेज पढ़ेंगे आज हम। Vitamin C is also known as ascorbic acid and it is a water soluble vitamin that is also considered essential to our survival. इसकी नेचुरल अकरेंस हमारे पास फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स के अंदर आती है और इसकी जो सबसे मेन इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी होती है वो एंटीऑक्सीडेंट की होती है, जिसकी वजह से ये ऑक्सीडेशन करवा के हमारी बॉडी को फ्री रेडिकल से प्रोटेक्ट कर रहा होता है। क्योंकि वाटर Vitamin C एक वाटर सॉल्युबल विटामिन है तो हमारी बॉडी इसको स्टोर नहीं रखती है बॉडी के अंदर, तो इसकी इतनी टॉक्सिसिटी से हमें इतने इश्यूज वगैरह नहीं होते हैं और Vitamin C को अपनी डाइट के ज़रिए मेंटेन कर सकते हैं और इसको डाइट के ज़रिए ही लेते हैं। नेक्स्ट है हमारे पास types of Vitamin C। Vitamin C दो तरह चीज़ों से लिया जा सकता है, या हम फूड के ज़रिए से लेते हैं या फिर सप्लीमेंट के ज़रिए से लेते हैं। तो जो फूड और सप्लीमेंट में होता है वो मोस्ट प्रोबेबली हमारे पास Vitamin C के एल एस्कॉर्बिक एसिड की टाइप होती है। जो दूसरे टाइप्स होती हैं वो Vitamin C के सोडियम एस्कॉर्बेट हो जाती है, कैल्शियम एस्कॉर्बेट या फिर बायोफ्लेवोनॉइड्स होती हैं। इन दोनों के दरमियान डिफरेंस ये आ जाता है कि सोडियम और जो कैल्शियम एस्कॉर्बेट की फॉर्म्स होती हैं Vitamin C की तो लेस एब्जॉर्बेबल होती हैं बॉडी के अंदर, क्योंकि एस्कॉर्बिक एसिड ज़्यादा जल्दी एब्जॉर्ब हो जाता है बॉडी के अंदर और ये देर से एब्जॉर्ब होते हैं। इसी वजह से ये जो होते हैं इनकी इरिटेशन नहीं होती है गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ट्रैक्ट में, क्योंकि ये जल्दी एब्जॉर्ब हो जाते हैं। आगे हमारे पास है food sources of Vitamin C, कि Vitamin C के सोर्सेज कहाँ क्या क्या हैं, हम कहाँ कहाँ से Vitamin C ले सकते हैं। सबसे पहले आ जाते हैं फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स में bell peppers, tomatoes, green leafy vegetables, broccoli, kiwi fruit, citrus fruit और ट्रॉपिकल फ्रूट्स। और जो बाकी सोर्सेज हैं वो ऑयस्टर और एमरंथ से भी हमें Vitamin C मिल सकता है। How much Vitamin C do you need? अब हमारी बॉडी को कितना Vitamin C चाहिए होता है वो हमारे पास रिकमेंडेड इसकी डेली अलाउंस होती है, जो कि स्पेसिफिक होती है जेंडर के लिए भी और सबके लिए। जैसे कि फीमेल्स में आपके पास 75 मिलीग्राम आ जाता है, फीमेल स्मोकर्स के अंदर 110 मिलीग्राम आ जाता है, मेल्स के अंदर 90 मिलीग्राम होता है और मेल स्मोकर्स के अंदर 125 मिलीग्राम होता है। अब इतनी वैल्यू अगर वो ले रहे हैं अपनी बॉडी के अंदर तो उनके अंदर कोई भी डेफिशिएंसी का सिम्टम नुमाया नहीं होगा। अगर वो इससे ज़्यादा ले रहे हैं तो इसके अंदर जो है वो जो क्रॉनिक डिजीज को प्रिवेंट कर रहा होता है Vitamin C, उसकी प्रिवेंशन में काम करेगा, वो आपकी बॉडी के अंदर टॉक्सिसिटी का फैक्टर नहीं जनरेट करवाएगा Vitamin C, क्योंकि Vitamin C एक वाटर सॉल्युबल विटामिन है। तो Vitamin C की डेफिशिएंसी से हमारे पास बॉडी में क्या होता है कि आ, उन लोगों के अंदर Vitamin C की डेफिशिएंसी होती है जो स्मोक करते हैं या फिर फ्रूट्स और वेजिटेबल्स नहीं खाते हैं, या उनकी जो डाइट होती है वो बहुत ज़्यादा रिस्ट्रिक्टेड प्लान होता है उनका डाइट प्लान, या फिर कुछ मेडिसिन लेते हैं जैसे एस्पिरिन।
एस्पिरिन की वजह से आपकी बॉडी के अंदर Vitamin C की डेफिशिएंसी कॉज हो सकती है। अब साइंस एंड सिम्टम्स आपके पास आ जाते हैं Vitamin C डेफिशिएंसी की। Vitamin C जो है वो स्कर्वी का डिजीज कॉज करती है, जिसके पास आपके पास फटीग आ जाता है, वीकनेस आ जाता है, ब्रूजिंग आ जाती है, bleeding of gums, pains in joints and iron deficiency anaemia. Next है हमारे पास Vitamin C सप्लीमेंट्स के। हम विटामिन सबसे पहले हम ये पढ़ेंगे कि Vitamin C सप्लीमेंट्स हम लेते क्यों हैं और किनको जो है Vitamin C सप्लीमेंट्स नहीं लेने चाहिए। तो first we will read that reasons for taking Vitamin C supplements to prevent Vitamin C deficiency, यानी जिनको Vitamin C की डेफिशिएंसी होती है वो सप्लीमेंट्स लेंगे, या फिर uh, अपने इम्यून फंक्शन को इम्प्रूव करने के लिए, एंटीऑक्सीडेंट होते हैं तो इम्यून फंक्शन को इम्प्रूव करते हैं, या फिर प्रिवेंट करने के लिए against cold, absorption of zinc and iron करवाने के लिए भी हम Vitamin C के सप्लीमेंट्स लेते हैं, recovery of muscles after exercise और as an antioxidant in fight against cancer. अब कैंसर में ये जो सेल्स होते हैं Vitamin C, ये हाइड्रोजन परऑक्साइड के अंदर चेंज हो जाते हैं, जिसकी वजह से ये डीएनए को डैमेज कर सकते हैं, टिश्यूज को डैमेज कर सकते हैं, तो ये कैंसर के अंदर एज फाइट कर रहे होते हैं एज एन एंटीऑक्सीडेंट के तौर पे। और स्किन हेल्थ के लिए भी एज क्रीम के तौर पे हम Vitamin C को यूज कर सकते हैं। अब किन लोगों को Vitamin C के सप्लीमेंट्स नहीं लेने चाहिए? और सबसे पहले तो आपको Vitamin C के सप्लीमेंट्स अपने डॉक्टर से या हेल्थ प्रैक्टिशनर से रुजू करके ही लेने चाहिए। अब कौन से लोग नहीं लेने ले सकते हैं Vitamin C के सप्लीमेंट्स? जो के पास ब्लड प्रेशर मेडिकेशन होता है, ब्लड थिनिंग का मेडिकेशन होता है, या फिर जो लोग इंसुलिन ले रहे होते हैं, या फिर प्रेग्नेंट या फिर ब्रेस्ट फीडिंग वुमेन को Vitamin C के सप्लीमेंट्स नहीं लेने चाहिए। हमें पता है कि Vitamin C एक वाटर सॉल्युबल विटामिन है, तो इसके साइड इफेक्ट्स और टॉक्सिसिटी इतनी ज़्यादा नहीं होती है नॉर्मली हमारे बॉडी में, क्योंकि वाटर सॉल्युबल विटामिन है तो बॉडी के अंदर स्टोर नहीं होता, एक्सक्रीट आउट हो जाता है। लेकिन जो साइड इफेक्ट्स नॉर्मली हम देख सकते हैं वो डायरिया, हार्टबर्न, डिजीनेस और डिहाइड्रेशन के होते हैं। और इसकी वजह से आपके एक ये इंडिकेशन भी है कि इसकी वजह से आपके अंदर किडनी स्टोन्स भी हो सकते हैं, लेकिन ये अभी क्लियर नहीं है, रिसर्च इस पर हो रही है हमारे पास। अच्छा, अब हमें ये देखना चाहिए, जैसे कि हमने अभी बात पीछे भी की है कि हमें Vitamin C सप्लीमेंट्स जो हैं वो अपने प्रैक्टिशनर से, हेल्थ केयर प्रैक्टिशनर से एडवाइस करके फिर इसको लेने चाहिए। सो, हमारे पास लास्ट में कंक्लूजन ये आ जाती है कि Vitamin C के एंटीऑक्सीडेंट विटामिन है जिसके बहुत सारे रोल्स हैं बॉडी के अंदर, और इसके जो है वो कुछ डिजीज़ प्रिवेंशन के रोल्स भी हैं, हेल्थ बेनिफिट्स भी हैं, लेकिन हमें चाहिए कि हम इसको गुड सेफ्टी प्रोफाइल के लिए इसको सिर्फ और सिर्फ जो है वो हेल्थ केयर की वजह से लें। Thank you.